सरप्राइज, एक बार फिर से हम आ गए हैं, लेकिन आज आए हैं संडे के दिन। जनरली संडे को क्लास नहीं आती है, अब आई है तो ये भी शॉर्टर साइड में आएगी। जैसा कि आप सभी को बता चुका हूं कि हमारी क्लासेस जो रहने वाली है वो ऑलमोस्ट इतने टाइम की रहेगी अब से, क्योंकि इंजॉयमेंट भी लाइफ में ज़रूरी है और सिर्फ हमें ही पढ़ें ये भी ज़रूरी नहीं है, और भी बहुत काम होते हैं। बच्चों के भी आजकल बहुत काम होते हैं, पहले नहीं होते थे, लेकिन आजकल बच्चों की अदर एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती है। हाँ, होनी चाहिए, एक्स्ट्रा करिकुलर जो एक्टिविटीज़ होती है वो ज़्यादा होती है, बच्चे का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है वो उनसे ज़्यादा होता है, तो अच्छी चीज़ है। तो हम बात कर रहे थे हमारे mensuration पे, और mensuration में हमारा है वीडियो नंबर सेवन या लेसन नंबर सेवन या पार्ट नंबर सेवन ये, ठीक है। तो टू डी को आज हम फिनिश कर देंगे, ओके। तो बेसिकली हमने क्या पढ़ा ये देख लीजिए, ये लास्ट क्लास का ही है। एरिया ऑफ 2D figures में हमने rectangle, square, rhombus, trapezium, parallelogram, circle ये सब पढ़ चुके हैं, इनके जबरदस्त फॉर्मूलाज पढ़ चुके हैं। ये फ्लो चार्ट के जरिए से आप पढ़ लीजिए अच्छे से, फ्लो चार्ट कह दो या इसको आप वो कह सकते हो, क्या बोलते हैं इसको, ठीक है बताएंगे बाद में, नाम मुझे भी याद नहीं आ पा रहा है कि भाई क्या बोलते हैं। हाँ, flash cards, flash card series, ठीक है। तो उससे ये सारे के सारे हम कर चुके हैं। ये हमने फर्स्ट क्लास में इसमें किए थे। ये देखिए लास्ट क्लास में एक ये क्वेश्चन किया था, जिसने लास्ट क्लास अटेंड की उसको पता होगा। उसके बाद हमने ये क्वेश्चन हो चुका है, ये क्वेश्चन किया था, अच्छा क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन किया था। आज हम बात करने वाले हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। तो यहां देखिए, a square lawn each side measuring 24 meter has a 2 meter wide path around and outside the three sides only. Find the area of path. तो ये क्वेश्चन एग्जाम्स में आता है और बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, अच्छे अच्छे एग्जाम्स में आता है। तो वो क्या कह रहा है सबसे पहले कि भैया स्क्वायरिश लॉन है तो एक स्क्वायर बना लीजिए, ठीक है सर, ये स्क्वायर बना लिया। इस स्क्वायर की हर साइड कितनी है, 24 मीटर। तो ये वाली भी 24, ये वाली भी 24, ये वाली भी 24, ये वाली भी 24, ठीक है सर। अब वो क्या कह रहा है कि 2 metre wide path around and outside three sides, मतलब कि आप अगर बात करें तो फुटपाथ बने हुए होते हैं। ऐसा समझ लो ये एक स्क्वायर फील्ड है, इसके थ्री साइड्स में फुटपाथ बना हुआ है जिसकी लेंथ है या जिसकी ब्रेड्थ है कितनी, टू साइड या टू मीटर। तो बेसिकली कुछ ऐसा होगा, देखिए ये कुछ ऐसा होगा। अब इधर क्यों नहीं बनाया आप कहोगे, तो भैया उसने बोला है कि सिर्फ थ्री साइड्स में होगा, तो हमने थ्री साइड्स बना ली। अब वो क्या पूछ रहा है, अब वो ये पूछ रहा है कि सर ये बनाया है ना आपने, जो ये जो पाथ बनाया है इस पाथ का एरिया निकाल लीजिए। अब बच्चे क्या करेंगे, बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज होके वो इन छोटी छोटी रेक्टेंगल्स के अंदर फंसेंगे। पहले वो इस रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, फिर इसका, फिर ये जो बीच वाला है जो दोनों में काउंट हुआ है इसको माइनस करेंगे। इस तरह के कॉन्सेप्ट्स होते हैं कि पहले मैं क्या करूं, इस पट्टी का निकालूं, फिर इस पट्टी का निकालूं, फिर देखो ये वाला जो है एरिया दोनों में काउंट हुआ है उसको माइनस करूं। तो इतना झंझट नहीं पालना है, बच्चों के दिमाग में यही कॉन्सेप्ट आता है। क्यों? क्योंकि कभी ढंग से पढ़ा ही नहीं। तो देखो क्या करना है। हाँ तो देखिए ये 24 था, अब ये साइड इतना बड़ा है, कितना बड़ा है भाई, 2 मीटर वाइड है, तो 24 पहले से और 2 मीटर वाइडनेस और आ गई, तो 24 प्लस 2, अगर मैं यहां से यहां तक की बात करूं तो ये हो जाएगा 26 मीटर। ठीक है, क्लियर है यहां तक की बात। अगर मैं यहां से यहां तक की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, आप लोगों को कितना लगता है कि भाई 2 मीटर यहां बढ़ गया ना और 2 मीटर यहां बढ़ गया, तो 2 2 4 हो गया, दैट मीन्स ये वाला हो जाएगा 28 मीटर। क्लियर है यहां तक की बात। अब ये वाली साइड भी अगेन देखिए यहां से यहां तक की ये हो गई 26 मीटर। तो अब देखिए एक तरीके से ये बाहर वाला बन गया रेक्टेंगल और अंदर वाला है स्क्वायर, तो आप निकालेंगे रेक्टेंगल का एरिया और उसमें से माइनस कर देंगे आप स्क्वायर का एरिया। ठीक है, क्योंकि ओवरऑल देखा जाए तो ये वाला भी कितना है, अगर मैं ऐसे दिखाऊं तो ये वाली वैल्यू भी कितनी है, 28 मीटर ही होगी, क्योंकि 2 मीटर ये, 2 मीटर ये और 24 पहले से है, तो 28, 28, 26, 26 ये हुई रेक्टेंगल की डायमेंशंस। तो यहां पे अगर मैं एरिया ऑफ पहले रेक्टेंगल निकाल लूं जो कि होने वाला है 28 इंटू 26, उसमें से मैं माइनस क्या कर दूं, एरिया ऑफ स्क्वायर वो माइनस कर दूं, दैट इज 24 इंटू 24। तो मेरे पास में जो पाथ है ना इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो बेसिकली कर दीजिए 28 इंटू 26 माइनस 24 इंटू 24। अब देखिए सीधा कैलकुलेशन करना कई बार टफ पड़ जाता है। ये तो आपको पता है कि 24 का स्क्वायर होगा, लेकिन इसके बारे में इतनी ज्यादा नॉलेज नहीं है। तो आप क्या करो, दोनों के अंदर से पहले 4 कॉमन ले लो, 4 कॉमन ले लें तो यहां आएगा 7 into twenty six minus six into twenty four. ठीक है सर, देखिए यहां से 7 में से बाहर गया तो 7 और 24 वापस मिलके 28, 7 और 4 मिलके 28 हो जाएगा और 4 और 6 मिलके वापस 24 हो जाएगा। अब देखो और कुछ कॉमन आ रहा है क्या? यस सर, यहां से 2 कॉमन और ले सकते हैं। तो देखिए 4 इंटू टू बाहर और चला गया, अंदर आएगा 7 into thirteen minus six into twelve, कितना आएगा? ये आ जाएगा 8 और वहां कितना आ जाएगा एट और ये हो जाएगा 91 माइनस सेवेंटी टू। ऐसा ही होगा क्योंकि 13 की टेबल में 7 यानी 13 सेवन जा 91 और 6 12 जा 72, तो 8 4 into two eight minus ninety one, sorry eight multiply ninety one minus seventy two. तो देखिए 91 में से जैसे ही 72 जाएगा क्या आंसर रहने वाला है, कहाँ करेंगे, यहाँ कर लेते हैं एट इंटू नाइनटीन और आंसर विल बी 152 मीटर। ठीक है, तो बेसिकली आप ये लिखो चाहे नहीं लिखो, यहाँ से मेन कैलकुलेशन स्टार्ट होती है, आप सीधा मल्टीप्लाई करके करोगे तो भी आपका आंसर वही आएगा। ठीक है, और ऐसे करोगे तो भी आंसर यही आएगा, the answer will be 152 metre. ठीक है, टर टर वाला तो आंसर हो गया ये। और एरिया पूछा है, मैंने यहाँ मीटर लिख दिया, मिस्टेक कर दी, मीटर स्क्वायर होगा, क्यों, बात हो रही है एरिया को लेकर। तो देखो मैं भी कई बार मिस्टेक कर सकता हूं, तो आपको भी ध्यान में रखना है, मीटर मीटर स्क्वायर इनमें कई बार मिस्टेक्स हो जाती है, क्योंकि जनरली हम फिजिक्स या मैथ्स पढ़ते हैं तो उसमें मीटर लगाने के ज्यादा आदी होते हैं। ये है last question, this is the last question of 2D। इससे बाहर क्वेश्चंस नहीं जाएँगे, जाएँगे तो फिर सबके लिए जाएँगे। Find the number of 20 centimetre into 15 centimetre bricks required to have 45 metre in 20, uh, metre lane. Find the cost of the bricks at the rate of 900 per thousand. कहने का मतलब क्या है कि भाई ये है एक ब्रिक की डायमेंशन और ये है जो आपको लेन बनानी है या दीवार बनानी है उसकी डायमेंशन। सपोज जैसे कि ये जो पैनल लगा हुआ है ये किसी दीवार के ऊपर लगा हुआ है, वॉल के ऊपर लगा हुआ है। वॉल बनेगी ब्रिक्स से, ठीक है, कोई ऐसे मत कहना सर पत्थर से भी बनती है, जोधपुर में मकान पत्थर के बने हुए होते हैं, वो बात अलग है। पर कॉन्सेप्ट क्या कहना चाह रहा है कि सही भैया जो दीवार बनेगी, वॉल बनेगी, वो किससे बनेगी, ब्रिक्स से बनेगी। तो ये उसका किसका, वॉल का एरिया है, ये एक ब्रिक यानी एक ईंट का एरिया है। तो ब्रिक के एरिया में अगर आप ईंट के एरिया से डिवाइड मारोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको नंबर ऑफ ब्रिक्स मिलेगी। और जैसे ही नंबर ऑफ ब्रिक्स मिल जाए तो पर थाउजेंड के ऊपर नाइन हंड्रेड रुपीज का कॉस्ट है, तो आपको टोटल कॉस्ट फाइंड आउट करना है। उम्मीद करता है आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। दोबारा सुन लीजिए, ब्रिक की डायमेंशन, वॉल की डायमेंशन। वॉल की डायमेंशंस के अंदर अगर ब्रिक की डायमेंशन से डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ ब्रिक्स मिलेगी। नंबर ऑफ ब्रिक्स के पर थाउजेंड पर कॉस्ट है या रेट है 900, तो वो थाउजेंड में कन्वर्ट करके 900 से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल प्राइस या अमाउंट आ जाएगा। क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए मैं सीधा वही कर रहा हूं, आप ऐसा कर सकते हो, एरिया ऑफ वॉल कर सकते हो आप इसको, एरिया ऑफ वॉल या एरिया ऑफ आप लेन कर दीजिए इसको, क्योंकि लेन दे रखा है, अपॉन एरिया ऑफ ब्रिक।
ये आ जाएगा 45 इंटू ट्वेंटी। अब देखिए ये वाला क्या है, मीटर में है, तो आप इसको सेंटीमीटर में चेंज करके रख लीजिए ना पहले ही। तो देखिए सेंटीमीटर में कैसे चेंज होगा, देखिए 45 है तो 1 मीटर इज इक्वल्स टू क्या होता है, 100 सेंटीमीटर, यही होता है भैया, यही होता है, ठीक है, थाउजेंड मत कर देना कोई। तो यहाँ पे हो जाएगा 4500 इंटू ट्वेंटी और यहाँ पे भी दो जीरो आ जाएंगे, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। देखो 20 का 20 और फिर पीछे दो जीरो, ये हुई कहानी यहां तक की। अब ये ब्रिक वाला एरिया 20 इंटू फिफ्टीन, देखिए जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब ये जो 2 और 15 है ये मिलके बनेंगे क्या, चलो पहले 15 से काट लेते हैं। यहां से 15 की टेबल से काटा, 45 में गया 3 टाइम्स, 15 की टेबल में 45 कब आता है, 3 टाइम्स, पीछे दो जीरो आ गए, ठीक है सर। 2 से इसको काटोगे 200 है, ये 100 हो गया। तो देखिए 300 into hundred, the answer will be 30,000। तो ब्रिक्स कितनी हुई, नंबर ऑफ ब्रिक्स कितनी आई बच्चों, नंबर ऑफ ब्रिक्स यानी ईंटों की संख्या वो आ गई 30,000, 30,000 आ गई। अब वो कह रहा है पर थाउजेंड जो कॉस्ट है वो कितनी है, 900। तो अगर हम बात करें rate per thousand is equals to 900, तो रेट या इसको बोल दीजिए अमाउंट या बोल दीजिए कॉस्ट फॉर 30,000। यहां से कैसे आएगा, 30,000 तो टोटल ब्रिक्स है, पर थाउजेंड ब्रिक्स पे क्या है 900, तो 1000 का डिवाइड लगा दीजिए और 900 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपकी टोटल कॉस्ट आ जाएगी। जैसे 1000 से डिवाइड मारा तो आपको पता चलेगा ब्रिक्स कितनी थाउजेंड है। तो सॉल्व करते हैं इसको भी आगे, ये थ्री जीरो से ये three zero cancel, thirty into nine hundred. तो देखिए 30 को जैसे ही आप 900 से मल्टीप्लाई करेंगे, पहले आप 3 को 9 से कर लीजिए, आंसर विल बी 27, और फिर एक जीरो ये वाला और दो ये वाला, ये कॉस्ट हो जाएगी। इसका मतलब होता है एक तरीके से जो हिसाब वगैरह लिखते हैं वो ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे रेट या अमाउंट ऑब्लिक कॉस्ट, जो भी आप लिखना चाहें वो आ जाएगी 27 या आप आर एस लिखना चाहो तो आर एस भी लिख सकते हो। तो बेसिक से सिंपल सा ये क्वेश्चन था, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन बनता है, RIMC के अंदर जरूर बनेगा, 5 मार्क्स के अंदर बन सकता है ये वाला क्वेश्चन, ध्यान रखें। ऐसे क्वेश्चन 5 मार्कर आएँगे, ठीक है। और जो ट्रिपेजियम वाला क्वेश्चन था वो 10 मार्क्स में भी आ सकता है और 5 मार्क्स में भी आ सकता है। बेसिकली 5 मार्क्स में ही आएँगे। अगर क्वेश्चन 10 मार्क्स का आएगा तो उसके थ्री डी में से ज्यादा चांसेस हैं, टू डी में से इतने क्वेश्चंस नहीं बनते, लेकिन क्योंकि सिलेबस का पार्ट है और बहुत से एग्जाम्स को कवर करना है हमें, RIMC कवर करना है, RMS, अ, कवर करना है, जवाहर नवोदय कवर करना है, यूपी सैनिक कवर करना है हमें, हमें कुरुक्षेत्र कवर करना है, हमें हिंदू स्कूल वाला है वो कवर करना है, बहुत सी चीजें कवर करनी है, तो सब कुछ करवाना पड़ता है। सबके लिए बेसिक क्लास है, लेकर देखिए, पछताएँगे नहीं आप, ये मैं कहना चाहता हूँ। तो ल-, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमें, देखिए, the area of trapezium is 800 centimetre square. If one of its parallel side is 30 centimeter and height is 20 centimeter, then find the other parallel side. Formula क्या होता है? एरिया ऑफ ट्रेपेजियम दे रखा है, आप सभी जानते हैं 800 सेंटीमीटर स्क्वायर। फॉर्मूला होता है half into sum of parallel sides into height या डिफरेंस बिटवीन देम या हाइट बिटवीन देम, कुछ भी कह लीजिए। अब देखिए इसमें वैल्यूज पुट करते हैं, क्या करते हैं, वैल्यूज को पुट करते हैं। तो हाफ, एक पैरेलल साइड दे रखी है कितनी, 30, ठीक है सर, तो इसको 30 मान लेते हैं, बी को हम रख लेते हैं। हाइट दे रखा है 20 साइड में देखिए, तो इंटू 20, ये आ गया 800। तो अब देखिए बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, सीधी सी बात ये है। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, हो गया, यस सर हो गया। 2 से 2 कैंसिल हो गया, तो 30 प्लस में बी, ये भी 1 है ये भी 1 है, खत्म कहानी, ये आ गया 80। तो बी की वैल्यू आ गई कितनी, 80 minus 30, then B is equals to 50। देखिए आपको स्मार्ट वर्कर बनना है किसी भी एग्जाम में, गधा नहीं बनना है। और 50 किसमें आएगा, मीटर में या सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर। ठीक है, आप पहले इसको पूरा सॉल्व करें फिर उधर डिवाइड मारें, इतनी मगजमारी नहीं करनी है आपको। आपको सीधा काम करना है कि भाई एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, टू से टू कैंसिल, यहाँ पे भी 1, यहाँ पे भी 1, thirty plus B is equals to eighty, B is equals to thirty minus, sorry eighty minus thirty, answer will be 50 centimetre. बस ये है। क्या किया, फॉर्मूला था हमारे पास में half A plus B into H is equal to eight hundred, उसमें ए और एच की वैल्यू पुट कर दी, सॉल्व किया, बी की वैल्यू आई 50 सेंटीमीटर। अब आपको कोई कह दे कि सर इसको चेक भी कर दीजिए, लगे हाथ क्या कर दो, इसको चेक कर दो, तो फॉर्मूला निकाल लो, हाफ थर्टी प्लस फिफ्टी इंटू ट्वेंटी, देखिए टेन आ जाएगा, ये eighty into ten, eight hundred centimetre square. कोई वेरीफाई या जस्टिफाई की बात करें ना, तो आपने जो आंसर निकाला है ना उसको वापस से फॉर्मूला में पुट कीजिए और आंसर वही ला दीजिए जो आपको दे रखा है। तो इसको बोलते हैं वेरिफिकेशन या जस्टिफिकेशन। तो यहाँ पे 2D का लेक्चर फिनिश होता है, ठीक है। तो 2D में हमने बेसिकली पढ़ा क्या, सबसे पहले हमने पढ़े ट्राइंगल्स। ट्राइंगल्स में हमने तीन टाइप्स पढ़े, कौन-कौन से? हमने पहले पढ़ा इक्विलेटरल ट्राइंगल, ठीक है, फिर हमने पढ़ा आइसोसेलेस, ठीक है, फिर हमने पढ़ा राइट एंगल ट्राइंगल, और एक चीज हमने और पढ़ी थी दैट इज हीरोन्स फॉर्मूला, जो कि नाइन्थ क्लास का है पर काम आ सकता है RIMC एग्जाम के लिए, बाकियों के लिए नहीं, RIMC के लिए, क्योंकि RIMC ट्रिग्नोमेट्री वगैरह को छोड़ के बाकी सब चीजें पूछ लेता है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री छोड़ता है, मीन मोड मीडियन के क्वेश्चंस भी कम पूछता है, देखा नहीं पूछा आज तक, या बहुत ही कम स्लाइटली। ट्रिग्नोमेट्री बेसिकली छोड़ता है, बाकी स्टैंडर्ड टेंथ तक का जितना पोर्शन है ना कुछ भी पूछ लेता है। इस बार तो इलेवेंथ में भी पूछ लिया था। ये हुआ ट्राइंगल्स की बात। फिर 2D में हमने पढ़ा क्या, रेक्टेंगल के बारे में, स्क्वायर के बारे में, ट्रिपेजियम के बारे में, रोम्बस, पैरेललोग्राम और आपका सर्कल। तो बेसिकली इतनी सारी चीज पढ़ी। देखो 10 चीजें मैंने आपको पहली क्लास में कहा था 10 चीजें पढ़ाऊँगा, या बीच में कहा था, तो देख लो इक्विलेटरल, आइसोसेलेस, राइट एंगल और हीरोन्स फॉर्मूला, ये हुई चार बातें। Rectangle, square, trapezium, rhombus, parallelogram, circle, ये हुई छह बातें। चार प्लस छह दस होता है, फोर प्लस सिक्स टेन होता है, टेन चीजें खत्म, पूरा का पूरा टू डी खत्म, क्योंकि टू डी मीन्स ट्राइंगल्स और ये वाला।
टू भी तो ट्राइंगल मतलब ट्राइंगल भी तो टू का हिस्सा ही है। ट्राइंगल अलग से पढ़ा दिया क्योंकि ट्राइंगल के बारे में क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं। ट्राइंगल थोड़ा सा स्पेसिफाइड ज़्यादा है। ट्राइंगल्स में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं और टेंथ क्लास में तो बहुत ही अच्छे अच्छे बनते हैं। ठीक है, और ट्रिग्नोमेट्री का वीडियो भी अपलोड हो रहे हैं थोड़े थोड़े बीच में होते रहेंगे। तो टेंथ क्लास का आपका कोई भाई बहन बड़ा है तो उसे भी आप कह सकते हैं कि वॉच आउट कर सकते हो। और ठीक है, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक थोड़ा सा लाइक वाइक कर दिया करो, कमेंट वमेंट कर दिया करो, हमें भी मोटिवेशन मिल जाता है। नहीं करो तुम्हारी इच्छा है कि सर क्यों करते हैं, नहीं करेंगे, हमारी इच्छा, मत करो। ओके, तो पढ़ते रहो, कुल मिला के डेवलपमेंट होना चाहिए, आपको मिलना चाहिए कुछ ना कुछ। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, उम्मीद करता हूँ ये पसंद आया होगा। और टू फिनिश हो चुका है, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं थ्री यानी सॉलिड फिगर्स के ऊपर। मेन कॉन्सेप्ट यहाँ से तैयार होता है, और कोई टेंथ क्लास का बच्चा भी ये mensuration देख रहा है तो काम आने वाली चीज है थ्री डी। थ्री का टेंथ क्लास में भी सेम है जो यहाँ करेंगे, ठीक है, बिल्कुल सेम है, डिट्टो। यहाँ के क्वेश्चन ज्यादा हैवी हैं, जो टेंथ बोर्ड में आएंगे ना उससे ज्यादा हैवी क्वेश्चन यहाँ करेंगे अपन, ठीक है, वादा है ये, मिला के देख लीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। जय श्री कृष्णा, जय श्री श्याम, जय हिंद, जय भारत।